Lockdown के दौरान प्रधानमंत्री गरीब कल्याण खाद्यान योजना लाभार्थियों के लिए वरदान बनी हुई है। योजना के तहत लाभार्थी को राशन कार्ड पर प्रति यूनिट 5 किलो गेहूं मई और जून के लिए मुफ्त दिया जा रहा है। Radaur की बात करें तो यहां हजारों कार्ड धारकों को इस योजना का लाभ मिल रहा है। Radaur सहायक खाद्य आपूर्ति विभाग के निरीक्षक रोशन लाल सैनी ने बताया कि इस योजना का लाभ Radaur, जठलाना व गुमथला तीनों सेक्टरों में 18,052 लोगों को 75 depot holder के माध्यम से दिया जा रहा है। वहीं Radaur के एक डिपो संचालक अंकित गुप्ता ने बताया कि पिछले वर्ष भी लॉकडाउन के दौरान इस योजना का लाभ कार्ड धारकों को दिया गया था और इस बार भी मई और जून महीने में लाभार्थियों को 5 किलो गेहूं प्रति यूनिट मुफ्त दिया जा रहा है, जिससे लाभार्थियों को काफी राहत मिल रही है। कोरोना के चलते लगाए गए लॉकडाउन के कारण ज्यादातर काम धंधे बंद पड़े हैं, जिससे सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है गरीब वर्ग। ऐसे में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण खाद्यान योजना उन लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है।
पिछली बार भी सरकार ने लॉकडाउन में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंदर 5 किलो पर मेंबर फ्री गेहूं दी थी। इस बार भी मई और जून के लिए आदेश आए हुए हैं और मई महीने की गेहूं वितरित की जा रही है। सभी कार्ड धारक इसको लेके खुश हैं जी। लॉकडाउन में उनको सहायता हो जाती है राशन की।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण खाद्य योजना के तहत हमने Radaur, जठलाना, गुमथला तीनों सेंटरों पर 75 डिपो के, जो तीनों सेंटरों के अधीन 75 डिपो पड़ते हैं, उन पर ये गेहूं पहुंचवा दी है और इसका वितरण किया जा रहा है, जिसमें 18,052 लाभार्थी हैं, मिल रहा है। लोग तो कहते हैं जी जो से रह रहे हैं ना, इसके अलावा जो लोग रह रहे हैं ना APL category में आते हैं, जो वो भी कहते हैं भी हमारे कोई मिलनी चाहिए, दफ्तर में भी आते हैं लोग। पर देखो ये गवर्नमेंट की स्कीम है जी, गवर्नमेंट जहाँ तक जितना दे सकती है उतना दे रही है।